hello friends, आप सब कैसे हैं? मैं हूं Jyotsna. एक बार फिर से मेरे चैनल Jyotsna kitchen में आप सभी का बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूं tawa pizza recipe. ये रेसिपी बनाना सच में बहुत ही आसान है। इसे मैंने तवे पर तैयार किया है। इसे बनाने के लिए किसी तरह के माइक्रोवेव या oven की भी ज़रूरत नहीं है। तो जब भी अगर आपको pizza खाने का मन करे तो आप बाहर से मंगाने की बजाय घर में ही ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये। उम्मीद करूँगी कि आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आएगी। Jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। रेसिपी पसंद आने के बाद प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको न्यू रेसिपी के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। के लिए मैंने यहाँ पर एक कटी हुई प्याज, एक कटी हुई शिमला मिर्च और एक कटा हुआ टमाटर लिया है। टमाटर को काटते वक्त मैंने इसके सारे बीज निकाल दिए थे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक pizza का बेस लिया है जो कि मार्केट में ईजिली आपको मिल जाता है, आप देख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ली है और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर लिया है। यहाँ मैंने चीज़ का पैकेट लिया है, आप देख सकते हैं ये किसी भी ब्रेड की दुकान पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे वेज मेयोनीज़ ली है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे pizza सॉस ली है, ये भी नॉर्मली हमारे घर में मिल ही जाती है। चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधी चीज़ ले ली है और उसको मैंने इस तरह से ग्रेटेड कर लिया है। आप चाहे तो ग्रेटेड की हुई चीज़ भी ला सकते हैं, वो भी मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाती है। ये देखिए मैंने यहाँ पे चीज़ को ग्रेटेड कर लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम यहाँ pizza बेस लेंगे और pizza सॉस लेंगे और pizza सॉस से हम इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए इस pizza बेस के हर कॉर्नर को हमें pizza सॉस से अच्छे से स्प्रेड करना है। ये देखिए इस तरीके से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे मैंने मेयोनीज़ ली है। यहाँ दो बड़े चम्मच हम यहाँ वेज मेयोनीज़ का यूज़ करेंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप मेयोनीज़ का यूज़ करना नहीं चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मेयोनीज़ डालने से इस pizza का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। इस तरह से हमें यहाँ लगाना है। ये देखिए चारों तरफ नहीं लगाया मैंने, इसे बीच में ही लगाया है। अब थोड़ी सी चीज़ लेंगे और इसे इस तरह से हल्का सा स्प्रेड करेंगे। हल्की सी चीज़ डालने के बाद अब मैंने यहाँ पे काली मिर्च पाउडर लिया है, इसे भी यहाँ थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है। और चिली फ्लेक्स लेंगे और चिली फ्लेक्स भी हम यहाँ पे इस तरह से स्प्रेड करेंगे। चलिए अब इसके बाद मैं यहाँ कटी हुई सब्जियाँ डाल देती हूँ। यहाँ इस तरह से मैंने शिमला मिर्च को डाल दिया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे टमाटर लिए हैं, टमाटर के बीज मैंने निकाल दिए हैं, इस बात का आप ध्यान रखें। टमाटर का यूज़ आप बिना बीज के ही करें। ये देखिए इस तरीके से मैंने टमाटर भी लगा दिए हैं। आप प्याज लेते हैं और प्याज से भी हम इसको डेकोरेट कर देंगे। आप चाहे तो इसमें अपने मनपसंद कोई भी सब्जी का यूज़ कर सकते हैं, ये पूरी तरीके से आप पर डिपेंड करता है। आप चाहे तो यहाँ पनीर का यूज़ भी कर सकते हैं, पर यहाँ पे मैंने सिर्फ तीन सब्जियों का ही इस्तेमाल किया है। चलिए अब थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर लेंगे और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स लेंगे एक बार फिर से और उसे स्प्रिंकल करेंगे। अब बाकी जो बची हुई चीज़ थी वो भी हम इस पर सारी डाल देंगे।
ये देखिए, इस तरीके से जितना भी हमने ग्रेटेड किया हुआ चीज़ था उसे डाल देना है। एक बार फिर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे और काली मिर्च पाउडर हमें डालना है। तवे पर मैंने यहाँ पे आधा चम्मच बटर लिया है। बटर को हम अच्छे से मेल्ट करेंगे। आप चाहे तो यहाँ देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। गैस का फ्लेम हम कम ही रखेंगे। बटर के मेल्ट हो जाने के बाद इसके ऊपर पिज़्ज़ा बेस को रख देना है और कम गैस पे हम इसे पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे जब तक कि हमारी ये सारी चीज़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए हमारी ये चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। नीचे से भी अच्छे से कुरकुरा हो चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। ये देखिए मैंने इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है। चलिए अब मैं इसे कट करके भी दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर लिया है। अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो आप नाइफ़ के यूज़ से भी इसे काट सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये कट गया और हमारी चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। सच में बहुत ही आसानी से बनने वाली ये रेसिपी है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा औसम है। अगर आपके बच्चों का पिज़्ज़ा खाने का मन है या आपका खुद, तो आप इजीली इसे घर में बना सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और इसे शेयर ज़रूर करें। मैं इसी तरीके से सिंपल और इजी रेसिपी पोस्ट करती रहूँगी। Jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। Thanks for watching.